वहीं AMU में राष्ट्रीय पर्व पर विवादित नारेबाजी की गई, जिस पर यूनिवर्सिटी प्रशासन की सफाई सामने आई है। AMU के प्रॉक्टर वसीम अली ने कहा है कि एक लड़के ने यह नारेबाजी की, जबकि वीडियो में एनसीसी की ड्रेस पहने कई छात्र नारेबाजी करते हुए नजर आ रहे हैं। IndiaTV संवाददाता सोनू प्रॉक्टर से बातचीत उन्होंने की। सुनिए कुमार सोनू से बातचीत में यूनिवर्सिटी प्रशासन और प्रॉक्टर ने क्या कहा।
26 जनवरी के प्रोग्राम के दौरान aligarh amu university में जो धार्मिक नारे लगे, उस पूरे मुद्दे पे बात करने के लिए हमारे साथ प्रॉक्टर हैं यूनिवर्सिटी के वसीम अली साहब। वसीम साहब, पूरा मामला क्या है ये?
आ, मामला ये है कि आ, कल हमारा Republic Day का प्रोग्राम था और ये हमारा प्रोग्राम स्टैची हॉल के सामने होता है, एस एस हॉल साउथ के अंदर। आ, पूरा प्रोग्राम बहुत ही अच्छे अंदाज से कल पूरा हुआ। काफ़ी तादाद में इस यूनिवर्सिटी के बच्चे और रिटायर्ड टीचर वगैरह आए थे। पूरा प्रोग्राम हो जाने के बाद में वाइस चांसलर साहब और हमारे जो दूसरे भी यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल्स थे, वो रिफ्रेशमेंट सेपरेट इंतज़ाम था, उसकी तरफ चले गए थे। वहाँ चूँकि कुछ रिटायर्ड टीचर्स और लोग भी आते हैं,
ये अपने गांव से ही बिजनेस करके 100 करोड़ से भी ज्यादा का बिजनेस करते हैं। क्या आपको भी गांव से ही बिजनेस करना है? तो ffreedom app को अभी डाउनलोड कीजिए।
सिटीजन्स आते हैं, उनसे मिलने के लिए वाइस चांसलर साहब वहाँ चले गए। इसी दौरान इधर से जो लड़के थे, एनसीसी के ड्रेस में कुछ लड़के थे, वो एग्जिट गेट जो हमारा है उससे पहले वहाँ पर रुक करके कुछ नारेबाजी करने लगे और उसमें पहले amu जिंदाबाद के नारे लगाए, कुछ और नारे लगाए। उसी में उसी दौरान एक लड़के ने कुछ और नारे लगाए, जिस पे हम आपत्ति हुई है, लोगों ने अपनी आपत्ति दर्ज कराई है और उसका वीडियो क्लिपिंग भी हमारे पास आ चुका है।
aligarh amu university में जिस जगह पर नारेबाजी हुई, परेड के बाद धार्मिक नारे जहां पर लगाए गए, वहां पर IndiaTV संवाददाता कुमार सोनू पहुंचे और सोनू ने वहीं से एक रिपोर्ट भेजी है, आप वो देखिए।
aligarh amu university का एक वीडियो सोशल मीडिया पर लगातार वायरल हो रहा है। इस वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि कुछ छात्र जो एनसीसी की यूनिफॉर्म में हैं वो कैंपस के अंदर हैं और वहां पर amu जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं और उसी दौरान एक जो एनसीसी का कैडेट है वो अचानक से धार्मिक नारे लगाने लगता है। दरअसल जब हमने इस पूरे मामले की पड़ताल की, इस पूरे वीडियो की पड़ताल की, तो पता चला ये 26 जनवरी के प्रोग्राम के दौरान का वीडियो है। दरअसल 26 जनवरी का प्रोग्राम चल रहा था AMU में, इसी स्ट्रेच
ये अपने गांव से ही बिजनेस करके 100 करोड़ से भी ज्यादा का बिजनेस करते हैं। क्या आपको भी गांव से ही बिजनेस करना है? तो ffreedom app को अभी डाउनलोड कीजिए।
हॉल में जो कि AMU कैंपस के अंदर है और उस प्रोग्राम में जो AMU के वाइस चांसलर हैं वो भी मौजूद थे। प्रोग्राम खत्म हो गया था तो ऐसे में जो वाइस चांसलर हैं वो दूसरे फैकल्टी मेंबर्स के साथ यहाँ से हाई टी का जो इंतजाम था उधर की तरफ चले गए, लेकिन जो छात्र थे वो बाहर आए और ठीक इस जगह का वो पूरा वीडियो है। यहाँ पर वो तमाम एनसीसी के जो यूनिफॉर्म में छात्र थे वो यहाँ पर खड़े हुए थे और एएमयू जिंदाबाद के नारे लगा रहे थे। उनमें से अचानक से एक लड़के ने धार्मिक नारे लगाए और उसके बाद वो वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। हालांकि जो एएमयू प्रशासन है उसका कहना है कि उस छात्र को आइडेंटिफाई किया जा रहा है, जिसके बाद उस पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। वहीं ये पूरा मामला जो जब सोशल मीडिया में आया तो यूपी पुलिस ने भी इस पर संज्ञान लिया और यूपी पुलिस ने एएमयू प्रशासन को ये निर्देशित किया है कि इस पूरे मामले को संज्ञान में लेते हुए जो आरोपी छात्र है उस पर जांच कराई जाए उसकी।
तो वहीं यूनिवर्सिटी प्रशासन ने एक्शन लेते हुए एक छात्र को निलंबित कर दिया है। वहीं तीन सदस्यीय एक कमेटी का गठन किया है जो मामले की जांच करेगी।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।